वाला मेरी साहा पंचकुला नैशनल हाइवे पर अग्यात वाहन की चपेट में आने से एक कावडिये की मौके पर ही मौत हो गई जबकी एक कावडिया गंभी रूप से घायल हो गया घटना के बाद गुसाए कावडियों नैशनल हाइवे नंबर 344 पर जाम लगा दिया कावडिये नैशनल हाइवे की सड़क के बीच ओ बीच पैट गए और घटना को अनजाम देने वाले वाहन चालों को गिरफतार करने की मांग करने लगे घटना की सूचना मिलते पुलिस भी मौके पर पहुचे और कावडियों को समझा बुजा कर जाम खुलवाया कावडियों ने पुलिस को चेतामने देते होई कहा कि अगर दो घंटे के अंदर आरोपियों को नहीं पकड़ा गया तो वो फिर से हाईवे जाम कर देंगे एक डेत हो चुकी है एक सीरियस है जिसे आप ही रैफर किया गया है तो हमारी परसाशन से मांग है कि सक्से सक्स कारवाई इसके उपर की जाए